हेलो दोस्तों, क्या आप भी बेकार पुराने स्वेटर को यूज करके हज़ारों रुपये बचाना चाहते हैं, कमाना चाहते हैं? तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, Soch grahani Ki में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ पुराना स्वेटर। दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि एक स्वेटर को हम पहनते पहनते बोर हो जाते हैं या फिर वह छोटा हो जाता है या कहीं से कट फट जाता है, तो हमें समझ नहीं आता है कि स्वेटर को हम क्या करें। तो दोस्तों, आज मैं इसके लिए एक ऐसा टिप्स लेकर आई हूँ कि आप देखकर चौंक जाएंगे और कहेंगे कि काश मुझे यह पहले से पता होता। दोस्तों, हमारे पास ये थोड़ा सा फटा हुआ स्वेटर है और इस स्वेटर का यूज हम एक तरह से नहीं बल्कि पांच तरह से करने वाले हैं और ढेरों सारे पैसे भी बचाने वाले हैं। दोस्तों, इसके लिए हमने दो तह में यानी डबल फोल्ड करके इस तरह को पहले स्वेटर को मोड़ लिया है। उसके ऊपर में हम रखेंगे एक टोपी और उसको कुछ इस तरह से हमें कटिंग कर लेना है। टोपी के एक इंच बढ़ाकर ही हम इसकी कटिंग करेंगे। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि टोपी से थोड़ा सा बढ़ाकर इसको हमें कटिंग कर लेना है। दोस्तों, जब कोई चीज़ ख़राब हो जाए तो उसे फेंक देना आसान है, लेकिन उस ख़राब चीज़ को कुछ नए तरह से कुछ नया बना लेना यह एक कारीगर होता है। तो आज उसी तरह यह ख़राब स्वेटर जो फट चुका था इसका हम नए तरह से यूज कर रहे हैं। तो देखिए, इस तरह से यह कटिंग हो चुका है। मैंने आगे की तरफ से बॉर्डर रखा है जिसका लुक देखने में कितना प्यारा लग रहा है। यह टोपी दो भागों में कटा हुआ है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, एक और दो। बॉर्डर वाला भाग छोड़कर बाकी हर तरफ से इसकी हमने सिलाई कर दी है। आप चाहे तो हाथ से सिलाई कर दें या मशीन से। उसके बाद देखिए कितना बढ़िया से टोपी बनकर तैयार हो चुका है। नीचे साइड बॉर्डर होने के कारण ये टोपी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब पुराने स्वेटर से हम कुछ और भी तैयार करेंगे। तो इसका जो बाजू है उसको हम पहले कटिंग कर लेते हैं। तो दोनों बाजू को हम कुछ सिलाई के बाद वाले भाग से कटिंग कर कर निकाल लेंगे। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको यूज़फुल लग रहा होगा। तो अगर आपको यह वीडियो यूज़फुल लग रहा है तो अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। स्वेटर का दोनों बाजू का कटिंग हो चुका है। दोस्तों, अगर आप चाहें तो यहाँ से और कटिंग कर कर इसको छोटा करके सिलाई कर ले और आप इसको अपने हैंड में पहन कर स्कूटी बाइक चलाने के लिए यूज कर सकते हैं या फिर घुटने में भी इसे पहन कर रह सकते हैं, जिससे आपका घुटने में गर्माहट दे। जो भी पेन रहेगा वो सारा पेन इससे ख़त्म हो जाएगा, बहुत आराम मिलेगा। पहला यूज आप इस तरह से कर सकते हैं और दूसरा यूज आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि दोनों को पकड़ कर बाजू को इस तरह से हमें सिलाई कर देनी है। उसके बाद आप देखिएगा ये कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। मैंने इसकी सिलाई हाथ से की है, आप चाहे तो मशीन से भी कर सकते हैं और ये आपका मफलर का काम करेगा।
यह कॉलर वाला स्वेटर है तो अब हम कॉलर का भी इस्तेमाल इसमें करेंगे जिससे इसकी खूबसूरती और भी बढ़ जाएगी। कॉलर वाला इसको हम चार फोल्ड में इस तरह से पहले फोल्ड कर लेंगे चार तह में। उसके बाद इसके ऊपर में रख लेंगे कोई भी सॉक्स। ऊपर वाला भाग में बॉर्डर को आने देंगे और उसके बाद मोजे के आकार में इसकी कटिंग कर लेनी है। याद रखिएगा, जब भी कटिंग करें तो थोड़ा साइज हम बड़ा लेकर ही कटिंग करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा हमारा सिलाई में भी चला जाता है। तो इस तरह हमने इसकी कटिंग कर ली है और इसके आप चाहे तो हाथ से या फिर मशीन से भी सिलकर तैयार कर सकती हैं। इसको हमने मशीन से सिल लिया है, जिससे ये काफ़ी मजबूत हो गया है और यह तैयार हो चुका है दोनों पैर का सॉक्स। यह मोजे इतना बढ़िया होता है और आपके पैरों को इतना गर्म रखेगा और साथ साथ फटने भी नहीं देगी उसकी अड़ियों को, और ये काफ़ी कंफर्टेबल होता है। मोजे के ऊपर में हमने बॉर्डर को रखा है, इससे मोजा देखने में काफ़ी सुंदर लगने लगा है। दोस्तों, I hopes कि यह टिप्स आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी, तो आप इस ट्रिक को अपने घर पर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब बचे हुए स्वेटर से चलिए कुछ और हम बनाते हैं। तो अब इसको फिर से हम चार फोल्ड में इसको फोल्ड कर लेंगे, चार तह में देख सकते हैं, एक दो तीन चार, इस तरह से हम चार तरह से फोल्ड कर लेंगे। इस कपड़े को फोल्ड करने के बाद इसको हम यूज़ बनाएंगे हाथों का दस्ताना। हाथों को आप इस तरह से रख कर इसकी कटिंग कर लें। शर्त वही रहेगा कि हमें साइज से थोड़ा सा बड़ा सा कटिंग कर लेना है और इसको भी हमें सिल कर तैयार कर लेना है। एक तरफ हमने खुला छोड़ दिया, बाकी हर तरफ से इसकी सिलाई कर दी है। और ये देखिए काफ़ी सुंदर सा हाथों का दस्ताना बनकर तैयार हो गया है। आप इसका इस्तेमाल किचन में भी कर सकते हैं किसी गर्म चीज़ को पकड़ने के लिए। दोस्तों, जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती है, हम जब अलमारी में से स्वेटर निकालते हैं तो एक नहीं बहुत सारे हमारे पास स्वेटर या शॉल पुराने मिल जाते हैं और जिसका इस्तेमाल हम करना नहीं चाहते हैं, तो उसका इस्तेमाल आप इस तरह से बनाकर कर सकते हैं। अब इस बचे हुए स्वेटर का भी इस्तेमाल हम कर लेंगे। जैसे कि ये इसमें लगा हुआ पॉकेट है, इस पॉकेट का आप छोटे-छोटे दस्ताना बनाकर अपने बच्चों को पहना सकते हैं, वो काफ़ी सुंदर लगेगा। अब इस बचे हुए स्वेटर का इस्तेमाल जूते के जुलाब बनाने के लिए हम करेंगे। दोस्तों, क्या होता है कि शूज़ पहनते पहनते उसका जुलाब का जो है वो नीचे वाला भाग इस तरह से कट जाता है, फट जाता है और बेकार हो जाता है। तो दोस्तों, अब हम इस बचे हुए स्वेटर से दोनों पैर के जुलाब को तैयार करेंगे और ये काफ़ी मजबूत स्ट्रॉन्ग होता है और पैरों को काफ़ी कंफर्टेबल भी रखता है। और इसको बनाने में हमें एक रुपये का भी खर्च नहीं करना पड़ेगा और ना ही इसको लेकर कहीं जाने का ज़रूरत पड़ेगा। तो दोस्तों, हमें क्या करना है, स्वेटर से जुलाब को इस तरह रख कर और दो इंच साइज़ से बढ़ा करके कटिंग कर लेना है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, जुलाब से स्वेटर को दो इंच बड़ा करके हर तरफ से कटिंग कर लेंगे। दोस्तों, अगर आप इसे एक बार बना लीजिएगा तो सालों साल तक ये ख़राब नहीं होता है, बहुत बढ़िया से यह काम करता है।
और पैरों को भी बहुत आराम पहुंचाता है। ठंड के मौसम में तो काफ़ी बढ़िया होता है। स्वेटर को उल्टा कर लेंगे और फिर शूज़ का जुलाब को स्वेटर के ऊपर हमें रख देना है। उसके बाद क्या करना है, कोई भी आप फेविकोल लेकर उसके जुलाब के ऊपर में हमें इस तरह से अच्छे से लगा लेना है। हर तरफ अच्छे से लगा लीजिए और लगा कर इसे हमें चिपका देना है। तो याद रखिएगा, आप गम को बहुत अच्छे से लगाइएगा जिससे ये अच्छे से चिपक जाए। तो हर तरफ से हमने इसमें फेविकोल को लगा लिया है और लगाने के बाद स्वेटर को इस तरह से हमें चिपका लेना है और चिपका कर अच्छे से हमें दबा कर इसको रख देना है। आप देखेंगे आधे से एक घंटे में बहुत अच्छे से ये चिपक जाएगा। हो सके तो कुछ भारी सामान भी इस पर आप रख कर चिपका सकते हैं। उसके बाद जब एक बार यह चिपक जाएगा तो फिर यह खुलेगा नहीं और ये बहुत ही आरामदेह यानी कंफर्टेबल रहेगा। अब ये अच्छे से चिपक चुका है, जैसा कि आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा यह बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे आप शूज़ में अपना लगाकर यूज कर सकते हैं। मैं आपको शूज़ में इसे लगाकर भी दिखा रही हूँ। देखिए बहुत बढ़िया से बनकर तैयार हो चुका है और ये काफ़ी कंफर्टेबल भी होता है और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो दोस्तों इस ट्रिक को भी आप ज़रूर यूज कीजिएगा। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि पुराने स्वेटर का इस्तेमाल हमने एक तरह से नहीं बल्कि पांच तरह से किया है। फर्स्ट में है टोपी, सेकेंड में है मोफलर जो गर्दन के लिए बहुत ही आरामदेह है, तीसरा है मोजा सॉक्स, चौथा है हाथों के लिए दस्ताने और पांचवा है जूता का जुलाब। ये सारे के सारे बहुत ही यूज़फुल है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, एक पुराने थोड़े से फटे हुए स्वेटर का हमने पांच तरह से इस्तेमाल किया है और सारे के सारे बहुत ही कारगर हैं। तो दोस्तों यह टिप्स आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल बटन भी दबा दीजिएगा जिससे नेक्स्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप्स के साथ। तब तक के लिए ओके बाय।